ओम क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिण कालिके नमः प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। सिद्ध साधक परिवार के इस चैनल में आपको स्वागत है। जैसे आप सब लोगों ने देखा होगा, हमने बहुत सारे गुप्त और दुर्लभ साधनाएं दिए हैं और हम भी आशा करते हैं ये साधनाएं आपके काम में आ रहा होगा। तो साधनाओं का इस कड़ी में आज हम आपको देंगे तीव्र बगलामुखी प्रयोग, शत्रु संहार के लिए और मुकदमे में सफलता तथा शत्रुओं का सर्वनाश, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के लिए ये सर्वश्रेष्ठ प्रयोग माना जाता है। तो इसमें ज़्यादा कुछ विधि नहीं है, तो किसी के झांसे में नहीं आए। आजकल बहुत लोग बगलामुखी साधना के नाम पे लोगों को मतलब ठगने का अपना व्यापार चालू कर दिए हैं। किसी के झांसे में नहीं आए, कोई ज़्यादा ताम झाम नहीं है इसमें। हम आपको सरल और सही शास्त्रोक्त विधि बता रहे हैं। इस विधि से आप बगलामुखी जी का साधना कीजिए और अपने शत्रु पर हावी रहिए। इस साधना में आपको पूजन सामग्री में चाहिए तेल का दीपक, पीले वस्त्र और जल पात्र। साथ ही साथ साधना सामग्री में आपको चाहिए मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठा युक्त बगलामुखी यंत्र, बगलामुखी चित्र और पीली हकीक की माला। और इसका दिवस रहेगा कोई भी रविवार। समय ये क्योंकि ये एक रात्रिकालीन महासाधना है तो समय रात का भी कोई भी समय रहेगा, लेकिन जैसे हमने अपने पुराने वीडियोज में बताया है, रात्रि का समय नौ बजे के बाद तीन बजे के अंदर होना चाहिए। आसन भी रहेगा पीली आसन, कोई मतलब पीला रंग का सूता सूती आसन रहेगा। दिशा रहेगा पश्चिम दिशा, आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके बैठेंगे। जाप संख्या है सवा लाख। अवधि है जो भी संभव हो, ऐसा नहीं कि जो भी संभव हो का मतलब आप पाँच साल में इसको संपन्न करें, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये एक प्राण प्रतिष्ठित मंत्र है और सिद्ध साधक परिवार के द्वारा इसको सिद्ध किया गया मंत्र है, तो इस इसको आपको सिद्ध होने में ज़्यादा देर नहीं लगेगा। आपको क्या जितना जल्दी इसका आप संपन्न कर लेंगे, इसका तीव्रता उतना तेजी बनना रहेगा। आप मंत्र नोट कर लें। ओम ह्लीं बगलामुखीम सर्वदुष्टानां वाचम मुखम पदम स्तंभय जिह्वां कीलय बुद्धिम विनाशाय ह्लीं ओम स्वाहा। ओम ह्लीं बगलामुखीम सर्वदुष्टानां वाचम मुखम पदम स्तंभय जिह्वाम कीलय बुद्धिम विनाशाय ह्लीम ओम स्वाहा। इस साधना को पीले वस्त्र पहन करके ही संपन्न करना चाहिए। आसन भी पीला होना चाहिए। दीपक के लिए जो रुई का आप इस्तेमाल करेंगे, उसको भी आप पीले रंग में रंग कर सुखा देनी चाहिए। थोड़ा हल्दी लें, हल्दी में थोड़ा पानी मिला के उसका एक घोल बना लें और जो बाती होता है, जो रुई होता है, हम दीपक में लगाते हैं, उसको उसमें डुबो को धूप में सुखा दीजिए। देवी पर जो पुष्प चढ़ाए जाते हैं, वो भी पीले रंग के होने चाहिए तथा बेसन की बनी हुई वस्तु का ही भोग लगाया जाता है। किसी भी रविवार से इस रात्रिकालीन प्रयोग को प्रारंभ किया जाना चाहिए। इस प्रयोग के लिए पश्चिम दिशा निर्धारित है। जैसे हमने बताया है, आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके बैठें। सामने बाजोट रखें, बाजोट पर बगलामुखी यंत्र तथा चित्र स्थापित कर दें और उसका पंचोपचार पूजन करें तथा उनके सामने तेल का दीपक लगा दें। पूर्ण निष्ठा पूर्ण निष्ठा के साथ पीली हकीक माला से हमने दिया हुआ जो मंत्र है उसका जाप करें। मंत्र जब समाप्त होते होते अवश्य ही भगवती बगलामुखी के दर्शन संभव है। हाँ, एक चीज याद रखें, कच्चे दिल वाले साधक इसमें नहीं पड़े। बीच में किसी भी प्रकार का व्यवधान आएगा, भयानक वस्तु दिखाई दे तो साधक को विचलित नहीं होना चाहिए या घबराकर आसन से उठकर भाग खड़ा नहीं होना चाहिए। इसीलिए हम बताते हैं, बगलामुखी जो प्रचंड शत्रु प्रयोग है, इसको आप संपर्क करने से पहले आप अपनों को थोड़ा मजबूत रखें। कच्चे दिल वाले साधक इस, इस मंत्र का उच्चारण भी नहीं करें, क्योंकि ये एक सिद्ध किया मंत्र हुआ है, इसका उच्चारण भी नहीं करें। साधना के समाप्ति पर किसी कुंवारी कन्या को बेसन की बनी वस्तु का भोजन कराकर पीले रंग के वस्त्र दान में देने चाहिए। ऐसा करने से ये प्रयोग निश्चित ही सफल हो जाता है। साधना के बीच में अगर आपको भयानक वस्तु दिखाई दे, भूत प्रेत आदि नाच नाचते हुए आपके सामने दिखाई दे, कोई आपको छू रहा है, पकड़ ले रहा है, गला दबा दे रहा है, ऐसा दिखाई दे, बिल्कुल विचलित होने का कोई जरूरत नहीं है, आप सुरक्षित हो। प्रयोग समाप्ति होने पर हमने जो आपको भेजा होगा, नहीं तो आप प्राण प्रतिष्ठा किए होंगे जो यंत्र और माला को नदी में विसर्जित कर दें। शत्रु संहार के लिए और मुकदमे में सफलता तथा शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के लिए इससे सर्वश्रेष्ठ प्रयोग और कहीं है ही नहीं।
आप ये ध्यान में रखें। इस साधना संपन्न करने से पहले आप सिद्ध साधक परिवार से अनुमति लें। अनुमति लेने के बाद पूर्ण निष्ठा, पूर्ण श्रद्धा के साथ इस साधना को संपन्न करें। आपका निष्ठा और आपका विश्वास ही आपको सफलता के शिखर तक ले पहुंचेगा। जैसे ही आप इस मंत्र के ऊपर अपना पूरा विश्वास और निष्ठा रखते हैं, ये मंत्र और सिद्ध साधक परिवार के जितने गुरुएं हैं, जितने शिष्य हैं, सबके शक्तियां पूरा कायनात जुट जाती है आपको सिद्धि दिलाने में। इसमें कोई संदेह का स्थान भी नहीं है। तो इसको करें, कच्चे दिल वाले साधक इससे दूर रहें। आज के लिए बस इतना ही था। चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, अपने कोई अगर किसको करना हो उसको शेयर कर दें। आज के लिए बस इतना ही। क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 दक्षिणा काली के क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिणा काली के नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव।